है यह थे विलकम टू दे हिंदी टूटोरियल्स दूस्तों आपने मेरे मोबाइल फोन में एक नई चीज देखी हाँ यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ दिल बने हुए हैं और उसके बीच में यहाँ पर मेरा नेम लिखा हुआ आ रहा है किशन सरोज और उसके ब मतलब कि जो मेन्यू बटन होता है आप आप देख सकते हैं और यह बैक बटन तो इन सब बटन के ऊपर आप यह सब कैसे लगा सकते हो और यह दिखने में आपके मोबाइल फोन को एक अलग ही लुक देते हैं यहाँ पर जैसा कि खुद देख सकते हैं यहाँ पर आपका नेम आएगा आप यहाँ पर किसी का भी name लिख सकते हैं अपने girlfriend का भी लिख सकते हैं अपने family members का भी लिख सकते हैं और background में एक अच्छा सा मतलब कि यहाँ पर वो theme लगा सकते हो देख सकते हैं कैसे आप customize करोगे आप अपने mobile phone में इसे तो अगर आप जानना चाते हो तो उसके लिए इस video को like कर दो और share कर दो इस video को और continue and तक इस video को देखते रहो So guys उसके लिए आपको smart navigation बार यह application डाउनलूड करना होगा लिंक आपको नीचे description में मैं दे दूँगा वहाँ से आप इसे download कर सकते हैं download करके जब आप इसे open करेंगे तो सबसे पहले आपको यहाँ से on कर देना है on करते ही दोस्तों अब यहाँ पर आपको आजाएगा यहाँ पर आप देख सकते हैं scroll effect और यहाँ पर आपको कुछ भी ने करना है क्योंकि अलगी effect है तो आपको इसे थोड़ा सा slide करना है और यहाँ पर आपको दिखाई देगा यहाँ पर आप जैसा कि देख सकते हैं शायद बात अब यहाँ पर आपको main चीज करनी है सबसे पहले आपको आजाना है text पर text पर आओगे तो यहाँ पर आपको अपना name लिख देना है और जो name आप चाहते हैं कि मतलब की पहले यह name आए फिर यह name आए फिर यह name आए ऐसे आपको यहाँ पर तीन चान name लिख देना है या फिर कोई भी sentence लिख सकते हैं आपके उपर हैं यहाँ पर मैंने किसन सरोज लिखा है और हिंदी tutorials लिखा है तो यहाँ पर इतना ही मैं रहने देता हूँ आप चाहें तो और add कर सकते हैं उसके बाद दोस्तों यहाँ पर यह जो text है इसकी speed वगरे आप मतलब की कर सकते हैं और इसका color यहाँ से आप change कर सकते हैं उसके बाद यह सारी की सारी चीज़े होने के बाद दोस्तों आपको इसे on कर देना है यहाँ पर आप जैसा की देख सकते हैं मैं on कर देता हूँ और यहाँ पर आप देख सकते हैं यह नेम जो है यहाँ पर आना इस्टार्ट हो चुका है जान दोस्तों ऐसे ही यह नेम जो है आता है यहाँ पर आप इसे चाहें तो एक मिनिट मैं आपको दिखा देता हूँ सबसे प्रदे तो एक यहाँ से हटा देते हैं उसके बाद इसे close करते हैं इक काम करता हूँ इसे बन कर देता हूँ और फिर चालू कर देते हैं यहाँ पर आप जैसा की देख सकते हैं अब इसे अगर आप चाहते हैं speed बढ़ाना कम जादा करना तो यहाँ से कर सकते हैं और साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे जो text की size है यहाँ पे आप देख सकते हैं इसे आप कम ज़्यादा कर सकते हैं यहाँ पे आप देख लीजिए अभी यह जो छोटा हो गया एक्तम छोटा हो गया और इसे बढ़ाना चाहते हैं तो इसे यहाँ तक ला दीजिए आप अपने इसमें आप अलग-अलग animation set कर सकते हो, यहाँ पे अलग-अलग animation है, जो animation आपको पसंद आए उस animation को आप set कर सकते हैं, और कुछ यहाँ पेड़ है तो आपको पेड नहीं free वाला use करना है, उसके बाद दोसो और slide करोगे तो यहाँ पे आपको अलग-अलग effect देखने को मिल जा आने वाला है तो यहां पर आपको यह वाला इफेक्ट आपको दिखा देता हूँ एक मिनिट यहां पर इस पर क्लिक कर देते हैं यहां पर आप देख सकते हैं यह हड़ वाला बेग्राउंड और यह वाला भी आप देख सकते हैं इस पर क्लिक करोगे तो यहां पर आप जैसा क शेयर करो और हमारी चैनल को सुस्क्रेब करके बेले लाइकन दबादो थैंक यू दूस्तों बाय बाय टेक कियर